Hello everyone, welcome back to my channel English and G.K with SUNITA MAM। और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ phonetics का एक अहम टॉपिक है, जो आपके जो English से रिलेटिव जो भी पेपर आपकी होती हैं, खासकर आपकी 1st grade, 2nd grade, 3rd grade से रिलेटिव, उसके अंदर phonetics से, से रिलेटिव क्वेश्चन आपके सामने जरूर आते हैं। तो आप लोगों के सामने ये यहाँ से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन अपने को बिल्कुल पक्का करना है, यहाँ से एक भी क्वेश्चन अपना छूटना नहीं चाहिए। और बहुत ही इजी वे में मैं आपके लिए यहाँ से क्वेश्चन लेके आई हूँ। एक दो बार अगर आपने इसे देख लिया और अपने नोट्स बना लिए, उन नोट्स को आप सुरक्षित रखिए, अपने पास सेफ रखिए और जब भी आपको ज़रूरत पड़े उसे आप रिपीट करते रहें ताकि आपकी वो जहन में बने रहें। और ये जो क्वेश्चन हैं, यहाँ से जो क्वेश्चन बन के आने हैं वो यकीन मानिए आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होने वाले हैं। phonetics के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल हम जहाँ से स्टार्टिंग करते हैं वो होती हैं साउंड्स। साउंड्स आपको पता है इसमें 44 साउंड्स काउंट होते हैं, जिसमें इसको टू पार्ट्स में काउंट किया गया है। फर्स्ट है कॉन्सोनेंट साउंड्स एंड सेकंड है वोवल काउंट्स। कॉन्सोनेंट साउंड्स को आपको पता है 24 में डिवाइड किया गया है और वोवल साउंड को 20 में डिवाइड किया गया है। इतना आप ध्यान में रखिए, इतना सा इजी क्वेश्चन है, ये भी काफी बार पूछा हुआ है कि साउंड्स कितने होते हैं और कॉन्सोनेंट्स कितने, साउंड्स टोटल साउंड्स कितने होते हैं और जो कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं वो कितने हैं और वोवल साउंड्स हैं वो कितने हैं। तो इतना आप ध्यान में रखिए, 44 होती हैं कॉन्सोनेंट 24 एंड वोवल साउंड 20 है। देन इसके बाद जो हमारा, अब इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे। जैसे हमारा कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं तो कॉन्सोनेंट जो साउंड्स को इसको टू टाइप में डिवाइड किया गया, इसको भी टू टाइप में है। तो फर्स्ट है वॉइसलेस या हम ब्रीथ साउंड भी कहते हैं, और सेकंड होता है वॉइस्ड, यानी फर्स्ट होता है वॉइसलेस और सेकंड है, देखो मैं दिखा देती हूँ यहाँ पे वॉइस्ड, वॉइसलेस एंड वॉइस्ड, ठीक है, जिसमें या तो ब्रीथ की हेल्प ली जाती है और इसमें होता है ब्रीथलेस, यानी कि बिना ब्रीथ के, बिना सांस, मतलब जो ऐसी साउंड जो बिना ब्रीथ के निकलती हैं, तो वो कौन कौन से उनको हमें देखेंगे। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये देखते हैं कि वॉइसलेस साउंड के अंदर कौन कौन से आते हैं। तो यहाँ पे मैंने हिंदी में लिख रखा है थ, है, प, ट, क, फ, च, स एंड श। ये आपके वॉइसलेस साउंड में काउंट होते हैं और इनको आपको इनके जो हम सिंबल्स होते हैं ये आपको पता होना चाहिए, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो थ का इसमें phonetics में सिंबल होता है, इस ये जो ये ये वाले आपको दे रखे हैं ये इनके सिंबल्स हैं, ये मैंने ऑलरेडी इनके सामने रख रखा है और इस तरह से इनको ब्रैकेट में बंद करते हैं। अब जैसे आप इनके सामने मैंने एग्जाम्पल भी राइट कर रखे हैं, जैसे अर्थ है, अर्थ, थिन, मिथ, तो इनको आप जैसे अर्थ है इनको आप इनके साथ आप कौन सा सिंबल यूज में लोगे, ये जो क्यों जैसा हमें लग रहा है, ये जो क्यों है ये वाला सिंबल है यहाँ पे आप काम में लोगे। तो इतना तो अगर आप phonetics ऐसा तो है नहीं कि आप पहली बार पढ़ रहे हो, <clears throat> ये आपने पहले भी पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा तो आप मुझे comment box में बताएं, मैं इनको डीपली आपको पढ़ा दूंगी। फिर नेक्स्ट है सेकंड नंबर, जैसे हाँ ये मैंने आपको बता दी है इनके जो एग्जाम्पल्स वगैरह हैं, इनके जो हिंदी वाली हैं, English phonetics में ये सिंबल है इनके और इस तरह से ये हैं, तो आप इनको ध्यान में ज़रूर रखें किस तरह से इनके एग्जाम्पल बनते हैं। इनको इनके आप एक बार नोट ज़रूर बनाइए अपने पास, नोट्स आपके नोट्स आपके पास होने चाहिए ताकि जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी कौन सा वर्ड को किसका क्या सिंबल है तो आप तुरंत वहां से झांक के देख लें। फिर है वॉइस्ड साउंड। वॉइस्ड साउंड के अंदर जैसे ये ये, ये जो वर्ड आपको सामने दिखाई दे रहे हैं आपको, जैसे जय है, जय है, देखिए ये वाले जो वर्ड है इसके अंदर दो तरह से वर्ड लिखे हुए हैं। तो जैसे एक तो ये डी और जे इस, इस तरह से आता है जैसे जज है, और एक जे मैंने यहाँ पे शायद मैं लिखना भूल गई हूँ, जैसे जिप है, जिप, तो जिप को आप यहाँ पे लिख लीजिएगा। Then next है ड, ड, र, श, व, व, म, न, ब, द, ल। तो इनके जो फोनेटिक सिंबल्स होते हैं वो इस तरह से इनके सामने मैंने लिख रखे हैं ऑलरेडी, आप इनको देख लेना। और इनके सामने एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ये जो आपकी स्पेलिंग वगैरह है वो भी मैंने लिख रखी है ताकि आपको समझने में आसानी हो। उनके सामने की जैसे ल है उसके सामने की दो और बच गए हैं ग, ग को सिंबल्स में इस तरह से राइट किया जाता है, यह, यह को इस जे की जे जो आपको दिखाई दे रही है इस तरह से इसको राइट किया जाता है, तो इसको ध्यान में रखें। और इनकी जो एग्जाम्पल्स हैं वो भी मैंने आगे राइट कर रखा है। Then इसके बाद जो टर्न आता है वो आता है वोवल साउंड का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप कॉन्सोनेंट साउंड का की जो नोट्स हैं वो आप बना के रखें, उसके बाद वोवल साउंड को समझें। ट्वेंटी इसमें होते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। इसके अंदर मोनोथोंग्स एंड डिप्थोंग्स, जैसे उसमें वॉइसलेस है एंड वॉइस्ड है, then like इसमें मोनोथोंग्स एंड डिप्थोंग्स हैं। तो इसमें आपको मोनोथोंग्स ट्वेल्व में है इसके कितने हैं, डिवाइड में कर रखा है ट्वेल्व है और ये है एट में, ठीक है, ध्यान में रखें आप इसको। अब इसको देखो, ये वाला जो पार्ट है ये वोवल साउंड की है, तो जिसमें अर अर होता है, जैसे कोई भी हाफ जो साउंड निकलती है, ठीक है, जैसे गर्ल, गर्ल, बट, डच। अब अ जिसमें र, र की साउंड, जिसमें र है वो उसमें में मिक्सअप रहता है और ये बिल्कुल एक, एकदम से हाफ होता है। तो जैसे ये ये अ है, ये अ है, आपको ए फॉर एप्पल होता है इसमें, तो ये ए है, ये वाले जो ए की साउंड निकलती है इसमें, इस तरह से हम इसको लिखते हैं। ये तो मैंने आपको सामने लिख रखा है, बट ये इनके सामने आप इनको, जैसे आप इनको बोलते हो तो किसी में हाफ साउंड निकलती है, किसी में फुल साउंड निकलती है। तो ये आप ये एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे राइट कर रखे हैं, इनको आप बोल के देखें, आपको पता चल जाएगा। तो ए आ, देखो मैं आपको समझा देती हूँ, ये इतना ईजिली जल्दी से दिमाग में बैठते नहीं है। तो आप क्या करें, जैसे ये वाला है अर है, आप ये देखें अर, इसको छोड़ दें एक बार, ये हाफ है, इसको छोड़ दो आप। अब ए आ ई ई उ उ ए आई ओ हौ, तो आपको ये पता है हिंदी वाले जो स्वर होते हैं, आप इस तरह से इनको देखिए, ठीक है, यहाँ से। अब थोड़ा सा इसको ध्यान में रख लीजिए कि जो, जो हमारा पूरा ए है इसको यहाँ पे हाफ बनाना और यहाँ पे इसमें र, इसमें र है वो आ, उसमें ऐड करना है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे ना तो हो जाएगा। देखो मैंने भी इस तरह से आ, इसको काफ़ी मतलब ट्रिकली इसको याद करने की कोशिश की थी और मुझे अभी अच्छे से आ, याद होती हैं, इसलिए मैंने आपको मैंने इसको नोट्स बनाया इसको अच्छे से और ट्रिकली मैंने इनको याद भी किया कि अगर आप रटोगे तो भूल जाओगे, रटना नहीं है बिल्कुल भी। अपने खुद के नोट्स बना के फिर उसे आप ध्यान में रखो। और इनके जो एग्जाम्पल्स हैं वो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे राइट कर रखे हैं, तो आप भी इसी तरह से अपने नोट्स बना लीजिए और ताकि आपको नेक्स्ट आगे भी आपके लिए ये यूज़फुल हो। फिर है डिप्थोंग्स एंड, जिसे हम डिप्थोंग्स भी बोलते हैं, ग्लाइड्स भी बोलते हैं। जैसे ग्लाइड्स से दो साउंड मिलके एक का और वो बना लेते हैं, उसको उसका निर्माण कर लेते हैं, तो वो ग्लाइड्स होता है डिफ्थोंग्स, ठीक है। जैसे इसमें आ है और ई है, और इसमें आ है, इसमें उ है, तो आप देखिए आ तो हमने ये लिया था और ई को हमने ये माना है। आप ऊपर वाले में <clears throat> मोनोथोंग्स वाले में देख लीजिएगा, वहां पे है, इसी तरह से है। तो उन दोनों को आपस में मिक्सअप किया है, यानी कि जहाँ पे दो वाली साउंड, दो साउंड एक साथ निकलती है, ठीक है। जैसे इसमें है आ ई, हम आई बोलते हैं इसमें आ और ई, आ और ई, तो देखो आ और ई, इस तरह से इस इसमें हम कन्वर्ट करते हैं। तो माँ और ई, माई, माँ आ आ और ई, देखो इसमें अब मैं में आ की साउंड है आपको रिफ्लेक्ट हो रही होगी, ठीक है। इसी तरह से आ उ ई ए और ए उ ए आई अ औ, ठीक है। और इनके जो एग्जाम्पल्स हैं वो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिख रखे हैं, तो आप वीडियो को पॉज करके अपने नोट्स जरूर बना लें। मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, आप अपने खुद के नोट्स आपके पास होने चाहिए अपने हैंड राइटिंग से, ताकि आपको आगे आने वाले दिन फ्यूचर भी आपको वो ध्यान में रहे। उसके बाद हमारे हम फिर से टर्न होते हैं कॉन्सोनेंट पे। अब वो वोवल को वहीं छोड़ दीजिए आप। अब यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आता है, जो ये वाला हाफ पेज है मेरा, और इस हाफ पेज में आप देखिए कॉन्सोनेंट को सिक्स पार्ट में डिवाइड किया है। इसमें फर्स्ट मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन, ठीक है, मैंने यहाँ पे लिख रखा आर्टिकुलेशन क्या होता है, अभिव्यक्ति, यानी कि हम कॉन्सोनेंट की अभिव्यक्ति किस किस माध्यम से कर सकते हैं, उसका मीडियम क्या होगा। तो इस इसमें यहाँ पे मीडियम सिक्स टाइप बता रखी हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ। देखो ये सिक्स टाइप को आप अपने जहन में बिठा लें, यहाँ से क्वेश्चन बन के आ जाएगा, पीछे मैंने जो बताया वहां से क्वेश्चन बन के आ जाएगा, एक्स्ट्रा मैं नहीं करवाऊंगी, जहां से क्वेश्चन पुटअप होता है वो ही मैं आपको करवाने वाली हूँ, ठीक है। फिर फर्स्ट है प्लेसिव, प्लोसिव्स, प्लोसिव्स के अंदर सिक्स, देखो इसके जो प्लोसिव्स को सिक्स टाइप्स में डिवाइड किया है, वो सिक्स कौन कौन से हैं, पी, ब, ट, ड, के और जी। तो पी को प हो गया, ब, ट, ड़, क और ग। इसको ध्यान में रखिए, ये सिक्स वर्ड्स जो हैं ये किस में काउंट होते हैं, प्लेसिव्स, प्लोसिव्स में काउंट होते हैं। वहां पे पूछ लेंगे, ये वाले वर्ड दे देंगे, पूछ लेंगे कि आप बताइए कि इसमें से प्लोसिव्स का है के है या, या फिर एफ्रिक्लेटिव्स के हैं या फिर फ्रीक्लेटिव्स के हैं, ठीक है। एफ्रिक्लेटिव्स के होंगे, फ्री क्लेटिव्स के होंगे, या प्लेसिव्स के होंगे, या लिटरल के होंगे, नेजल के होंगे। तो अगर आपको पता है कि ये तो इसमें काउंट होते हैं तो इनको आप रट लीजिए, समझ लीजिए, ट्रिकली लर्न कीजिए, व्हाटएवर जैसा भी आपको अच्छा लगे कीजिए, बट इनको देख लीजिएगा। फिर एफ्रिक्लेटिव्स के अंदर टू टाइप्स ही होते हैं, ध्यान में रखिए टू टाइप्स होते हैं। एक तो डीजे मैंने बताया था आपको, कॉन्सोनेंट में बताया था वहां पे वोइस्ड वाले में, और एक होता है जय, ठीक है, जय और च, जय और च, इसमें जय का डी और जी ये वाला वर्ड होता है, ये च का आपको पता है टी, और इस तरह से एक सिंबल होता है, इस तरह से यूज में लेते हैं इसको, ये च के लिए यूज में होता है, ठीक है। ध्यान में रखना वर्ड को, इनके लिए ये दो वर्ड यूज में, इसमें ये दो वर्ड यूज में, दो वर्ड्स यूज में होते हैं। फिर है फ्रीक्लेटिव्स, इसके अंदर नाइन है, ठीक है, नाइन वर्ड है इसके अंदर, F V और क्यों, और ये द के लिए यूज में होता है। इस तरह से, इस तरह से हमें करके फिर उसको इस तरह से कट मार देना है। ज, श, श और ये शज और है, ठीक है। ये जो वर्ड हैं, ये जो वर्ड्स हैं, ये फ्रीक्लेटिव्स में यूज होते हैं, नाइन वर्ड्स। मैंने अभी कहा किस तरह से क्वेश्चन बन के आते रहे, ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, इसलिए मैं आपको एम्फेसाइज कर रही हूँ कि ये क्वेश्चन आए हुए हैं इस तरह से। ये वाले वर्ड्स दे देते हैं, देन पूछते हैं कि ये किस, कौन से वाले का पार्ट है, इसका है, इसका है, इसका, या नीचे जो हम बताएंगे उसमें से है। तो इनको आप किसी भी तरह से लर्न करें, बट करें। फिर फोर्थ टाइप में है लेटरल। लेटरल में सिर्फ वन वर्ड है, ये इसको समझने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। <laughs> इसमें सिर्फ एक ही शब्द, एक ही शब्द है और वो है ल, ठीक है। फिर नेजल, नेजल में सिर्फ थ्री वर्ड है, एम और न और न, जैसे हम न जिसे बोलते हैं लास्ट के ट ट ट ट में आता है, ठीक है। तो ये क्या नाक से बोले जाने वाले, इनकी जो साउंड होती है वो हमारे नाक से होके हुए निकलती है, इसलिए इसको नेजल्स बोलते हैं। फिर है सेमी वोवल्स, सेमी वोवल्स यानी कि हाफ वोवल्स, ठीक है। तो उसमें र, व और ये, ये थ्री वर्ड्स हैं, र, डब्ल्यू और ये जे। तो इनको ध्यान में रखें, ये वर्ड्स इसमें हैं। ये, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि बताइए सेमी वोवल्स में कौन सा काउंट होता है, तो ये उनको दे दिया। फिर उनमें से हमने देखा, हमें पता था कि ये वाला है तो हमने इसको इस वाले में रखा इसको, ठीक है। बाकी इसका पोर्शन मेरे पास और भी है, बट यहाँ से जो मैंने पीछे बताया और ये बताया, यहाँ से क्वेश्चन आपके आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो प्लीज़ आप इसको एक या दो बार सुनिए, पढ़िए, लिखिए, अपने खुद के नोट्स बनाइए, कैसे भी आप इसको लर्न कीजिए और आपने एक दो से एक या दो नंबर अपने पक्के कीजिए। और इसी के साथ बाय बाय, और मुझे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Okay guys, bye bye.